गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, इस क्लास के तहत सभी विद्यार्थी ध्यान दें कि आज आप लोगों को इंग्लिश प्रोज मतलब क्लास ट्वेल्थ के विद्यार्थियों के लिए द लॉस्ट द तो नहीं लिखा है, lost spring stories of stolen childhood, stories of stolen childhood का ये सेकंड वीडियो है। एनीस यंग इसके क्या है, ऑथरेस हैं, मतलब राइटर हैं, लेखिका जिसको कह सकते हैं। और इन्होंने एक स्टोरी जो लिखा है, मतलब किस तरीके से बचपना चुरा लिया गया, मतलब इसमें छोटी छोटी कहानियों का जिक्र इन्होंने किया है। तो ये आपका चूँकि सेकंड वीडियो है, फर्स्ट वीडियो में मैंने एक्सट्रैक्ट टेन तक पढ़ाया था और इसमें आप लोगों को हम लेके चलते हैं जो आपका एक्सट्रैक्ट क्या है इलेवन नंबर पर चलते हैं और वहाँ से आपको चैप्टर पढ़ना है, लेकिन इसके पहले आपको फर्स्ट वीडियो देखना ज़रूरी रहेगा। क्लियर हो गया? तो इसमें आप लोगों को हम देखिए ग्यारह नंबर पर चलते हैं। तो ग्यारह नंबर जो आपका है स्टेंजा, आप अपनी बुक थोड़ा सा खोल के अगर सामने रखेंगे तो सुविधा भी हो जाती है। वैसे मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों को सारा एक्सट्रैक्ट सामने रहे, जिससे कि आप मतलब मोबाइल से भी पढ़ सकते हैं पूरी तरह से, कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगी। अब देखिए यहाँ लिखा है Mukesh's family is among them, मतलब मुकेश का परिवार उन्हीं में से एक था। अब यहाँ पर स्टोरी लिखा गया Mukesh's family is among them, उन्हीं में से एक था मुकेश का परिवार। अब देखिए none of them known that it is illegal for children like him to work in the glass furnace with high temperature. None of them, उनमें से कोई भी नहीं नो जानता था दैट इट इज इलीगल कि यह अवैधानिक है फॉर चिल्ड्रन बच्चों के लिए लाइक हिम जैसे कि वह to work in the glass furnace, glass का मतलब होता है कांच का, फर्नेस का मतलब भट्टी में काम करना, विथ हाई टेम्परेचर मतलब उच्च तापमान पर काम करना अवैधानिक था। In dingy cells without air and light, मतलब जो छोटी छोटी कोठरी थी जिसमें ना तो प्रकाश था ना ही क्या हवा। दैट द लॉ कि नियम इफ इनफोर्स्ड, यदि वो किसमें आए, इनफोर्स्ड का मतलब वर्किंग में आए, could get him and all those twenty thousand children, जो पा सकती है उसे और बीस हजार बच्चों को आउट ऑफ द हट, जो किससे है, झोपड़ी से बाहर, फर्नेस।
और कहाँ पर? मतलब भट्टी के पास। Where they slog their daylight hours, जहाँ पर कि वह स्लॉग मतलब बिताते हैं अपने दिन के घंटे। Often losing the brightness of their eyes, और अक्सर अपने आँखों की रोशनी खो देते हैं। Mukesh's eye beam as he volunteers to take me home. वॉलें मतलब मुकेश की भी आँखें, आँखों की जो बीम मतलब किरणें थी, एज ही वॉलेंटियर्स जैसे कि वह मतलब क्या था, वॉलेंटियर, वॉलेंटियर मतलब कार्यकर्ता, टू टेक मी होम मुझे कहाँ लाया, घर, विच ही प्राउडली सेज जहाँ पर कि वह गर्व से कहता है, इज बीइंग रिबिल्ट मतलब इसे क्या किया जाएगा, पुनः बनाया जाएगा। We walk down stinking lanes choked with garbage. We walk down हम चल कर के आए, स्टिकिंग लेंस मतलब कहाँ से, गंदे कस्बों से, चौक विथ गार्बेक्स जो किससे भरा हुआ था, कूड़े करकट से। Past home that remain, past home that remain hovels with crumbling walls, जो टूटी हुई दीवारों से मतलब क्या था, बना हुआ था। बॉबली डोर्स वो खड़े हुए दरवाजे थे, नो विंडोज कोई खिड़कियाँ नहीं थी, क्राउडेड विथ फैमिलीज जो परिवार से भरा हुआ था, ऑफ ह्यूमन मतलब ह्यूमंस मतलब मानव के, एंड एनिमल्स और जानवरों के, कॉक्सटिंग ए ट्रिम्बल स्टेट। आगे देखिए, he stops at the door of one such house, वह ऐसे ही एक घर के दरवाजे के पास क्या होता है, रुका। Bangs wobbly iron door with his foot, देखिए वह एक ऐसे ही दरवाजे पर रुक जाता है, लोहे के डगमगाते दरवाजे की ओर जोर से लात मारता है, एंड पुशेस इट ओपन और धक्का मार के उसे खोलता है। We enter half build shack, और हम उसके बाद क्या करते हैं, इंटर करते हैं मतलब प्रवेश करते हैं।
यहाँ से है थोड़ा सा, हम्म, अब यहाँ से आप लोग करिएगा। We enters half shack in one part of it, मतलब उसके एक भाग में हम लोग क्या करते हैं, हम एक अधबनी झोपड़ी में प्रवेश करते हैं। We enter half built shack in one part of it, उसके एक भाग में थैच्ड विथ डेड ग्रास, मतलब उसकी सूखी घास के छप्पर वाले एक हिस्से में a firewood is a firewood, एक चूल्हा है, stove, over which sits a large vessels of sizzling spinach leaf, जिस पर एक बड़ा बर्तन रखा है जिसमें पालक की पत्तियाँ खदर बदर करते हुए उबल रही हैं, सिजलिंग स्पिनच लीव्स, ठीक है। ऑन द ग्राउंड, जमीन पर, in a large aluminium platters, मतलब बड़े क्या थे, एल्युमिनियम की प्लेटें, आर मोर चॉप्ड, और कटी हुई क्या वेजिटेबल्स, मतलब सब्जियाँ थी। अ फ्रेल यंग वुमेन, एक कमजोर युवती, is cooking the evening meal, जो शाम का भोजन क्या कर रही थी, बना रही है, फॉर द होल फैमिली, पूरे परिवार के लिए। Through eyes filled with smoke she smiles, देखिए आँखों से पूरी तरह से मतलब धु-, धुएँ से भरी हुई आँखों से वो मुस्कुराती है। She is the wife of Mukesh elder brother, वह मुकेश के बड़े भाई की क्या थी, पत्नी। Not much older in years, she has begun to command respect as the bahu. Not much older in year, जो वर्षों में बड़ी नहीं थी। She has begun to command, जिसने शुरुआत कर चुका था रिस्पेक्ट करना, एज द बहू, जैसे कि बहू का, द डॉटर इन लॉ, मतलब किसका, पुत्र वधू का, ऑफ द हाउस, घर के। मतलब अभी ज़्यादा उम्र की नहीं थी लेकिन इतनी जवाबदेहियाँ उसके ऊपर आ गई थी। Already in charge of three men, वो पहले से ही मतलब तीन आदमियों का चार्ज क्या कर चुकी थी, ले चुकी थी। Her husband Mukesh and their father, मतलब कौन थे उनके पी-, उसका पति और उसके मुकेश के फादर मतलब पिता।
When the older man enters, जब बड़े लोग मतलब क्या करते हैं, प्रवेश करते हैं, she gently withdraws behind the broken wall and bring her veils closer to her face. She withdraws behind the broken walls, मतलब वो अंदर हो जाती है उन टूटी हुई दीवालों के, and brings her veils closer to her face, और अपने घूंघट को अपने चेहरे तक ले आ देती है। एज कस्टम डिमांड्स, जैसे कि रीति रिवाजों की मांग थी, डॉटर इन लॉज पुत्र वधु के लिए must veil their face before male elders, कि वह अपने चेहरों को ढक लें जिससे पहले कि कौन बड़े लोग अंदर आए। इन दिस केस, इस संदर्भ में, the elder is an important impoverished bangle maker, मतलब जो बड़े थे वो भी क्या थे, चूड़ी बनाने वाले। डिस्पाइट लॉन्ग ईयर्स, लंबे समय थे, ऑफ हार्ड लेबर, कठिन परिश्रम के बाद, first as a tailor then a bangle maker, पहले तो वह कपड़ा सिलने वाले, बाद में क्या चूड़ी बनाने वाले हो जाते हैं। He has failed to renovate a house, he has failed to renovate a house, और असमर्थ हो जाते हैं घर को क्या करने में, पुनः बनाने में। Send his two sons to school, अपने दो बच्चों को स्कूल भेजने में। All he has manage to do, जो कुछ वह करने में सक्षम होते हैं, इज टीच देम, उन्हें पढ़ाना। What he knows, वह क्या जानता है, the art of making bangles, केवल क्या बनाना, चूड़ियाँ बनाना। देखिए यहाँ पर पॉवर्टी का ऑथर्स ने किस तरीके से क्या किया, वर्णन किया है। ऐसा नहीं कि उसी समय समाज में था, आज भी समाज में ऐसी स्थितियाँ विद्यमान हैं कि बहुत सारे बच्चे जो मतलब बाई फोर्स वर्क के लिए क्या हो जाते हैं, बाध्य हो जाते हैं, मतलब काम करने के लिए ना तो उन्हें स्कूली शिक्षा मिल पाती है, ना उन्हें, अ, वो लिबर्टी मिल पाती है जो उनके बचपन को क्या होती है, ज़रूरत होती है। It is his karma, his destiny, मतलब यह उसका कर्म है। डेस्टिनी मतलब उसका भाग्य है। सेज मुकेश, मुकेश कौन कहता है, ग्रैंड मदर, मुकेश की दादी कहती है ये उसका कर्म, उसकी भाग्य है। Who has watched her own husband go blind with the dust from polishing the glass of bangles.
Who has watched, जिसने देखा हर ओन हस्बैंड, अपने खुद के पति को गो ब्लाइंड, अंधे होते, with the dust from polishing the glass bangles, उस धूल से जो चूड़ियों को पॉलिश करने से क्या होती है, निकलती है। Can a good given lineage ever be broken, can a good given lineage, क्या कभी ईश्वर द्वारा प्रदत्त देने वंश परंपरा तोड़ी जा सकती है? लीनेज मतलब तोड़ना होता है, बी ब्रोकन। सी इम्प्लाइज, वह आगे कहती है, born in the caste of bangles makers, जो चूड़ी बनाने वाले के परिवार में क्या हुई हो, पैदा हुई हो। आगे देखा, they have, uh, seen nothing but bangles, उन्होंने कुछ नहीं देखा, बस केवल क्या देखा है, चूड़ियाँ। इन द हाउस, घरों में, इन द यार्ड, आँगन में, इन एवरी अदर हाउस, हर घर में, एवरी अदर यार्ड, प्रत्येक आँगन में, एवरी स्ट्रीट, प्रत्येक गलियों में, कहाँ, in Firozabad. Spirals of bangles, sunny gold, paddy greens, royal blue pink, purple, every colour born out of the seven colours of the rainbow. मतलब हर प्रकार की चूड़ियाँ वहाँ पर क्या होती हैं, बनती हैं, जिसमें कि, अ, राइटर मतलब, अ, लेखिका लास्ट में कहती है कि ये किस कलर में हो जाते हैं, रेनबो कलर में। Lie in mounds in unkempt yards, जो पड़ी रहती हैं कहाँ पर, उस यार्ड में, are piled on four wheeled hand carts, जो कि हाथ से चलने वाली जो गाड़ी होती है उसके ऊपर क्या, उसका चूड़ियों का ढेर लगा होता है। पुश्ड बाय यंग मैन, जो नवयुवकों के द्वारा ढकेला जाता है, अलोंग द नैरो लेन्स, सकरी गलियों में, ऑफ द सैंटी टाउन्स, मतलब भरे हुए, भरे हुए कस्बों में, एंड इन डार्क हटमेंट्स, और जो अंधेरे में झोपड़ी, मतलब क्या, हटमेंट्स, हट में रहने वाले लोग, next to lines of, uh, flames of flickering oil lamps, और वहीं पर क्या होता है, ऑयल लैम्प जो जलता है, फ्लिकरिंग करता है। सिट बॉयज़, बच्चे बैठते हैं, एंड गर्ल्स और लड़कियाँ, एंड देयर फादर्स और उनके पिता, एंड मदर्स और उनकी माताएँ, वेल्डिंग पीसेस ऑफ कलर्ड ग्लास, जो जोड़ती हैं टुकड़े टुकड़े किसको, कांच को, इनटू सर्किल ऑफ बैंगल्स, मतलब किसमें, एक गोले की चूड़ियों में। Their eyes are more adjust to the dark than the light outside. उनकी आँखें जो थी एडजस्ट कर चुकी थी अपेक्षाकृत कहाँ पर, अंधेरे में, देन द लाइट, मतलब जो प्रकाश था कहाँ का, बाहर का, उसकी अपेक्षा अंधेरे में ही वो लोग अपने को क्या कर चुकी थी, एडजस्ट कर, कर चुकी थी। दैट इज वाई, ऐसा क्यों, they often end up losing their eyesight, कि वह अपनी आँखों की रोशनी क्या कर चुके होते हैं, गायब कर चुके होते हैं, बिफोर दे बिकेम एडल्ट्स, जब तक कि वह क्या होते, एडल्ट मतलब प्रौढ़ होने से पहले ही अपने आँखों की रोशनी खो चुके होते हैं। अब देखिए, अब हम लोग थर्टीन पर चलते हैं। Sabita, a young girl in a drab pink dress. Sabita जो एक नवयुवक लड़की है, जो किसमें रहती है, in a drab pink dress, भद्दे गुलाबी पोशाक पहने हुए, sits alongside an elderly woman, एक बूढ़ी औरत के पास बैठी है, सोल्डिंग पीसेस ऑफ ग्लास, और मतलब क्या, कांच के टुकड़ों को जोड़ रही है। As her hands move mechanically like the tongue of a machine, और उसका हाथ ऐसे यांत्रिकी रूप से चल रहा था जैसे कि मशीन की क्या, टंग मतलब चिमटा होता है। अब वंडर इफ शी नोज, क्या आश्चर्य यदि वह जानती, the sanctity of the bangles she helps make. तो मैं सोचती हूँ कि क्या वह उन चूड़ियों की पवित्रता को जानती है जिन्हें बनाने में वह मदद कर रही है। सेंसिटिव मतलब पवित्रता होती है। अब यहाँ पर आप लोग ध्यान रखेंगे, थोड़ा सा कई बार इसको रीडिंग करना पड़ेगा, जब रीडिंग करेंगे उसके बाद समझ में आएगा। It symbolize an Indian women's सुहाग, और ये प्रतीक है भारतीय महिलाओं के किसका, सुहाग का। ऑस्पिशियसनेस इन मैरिज, ठीक है, यह बात उस दिन अचानक उसकी समझ में आई आएगी जब उसका सिर लाल घूंघट से ढांक दिया जाएगा। अब देखिए यहाँ पे लिखा है, it symbolize an Indian women suhag auspiciousness in marriage. It will dawn on her suddenly one day when her head is dressed with a red veil. अब देखिए यहाँ सबिता के बारे में कहा गया है, सबिता को उस चूड़ी का की का महत्व तब पता चलेगा, उसकी पवित्रता तब पता चलेगी जब जीवन में उसका एक दिन उसका सर भी किससे ढक उठेगा, रेड वेल से, मतलब लाल घूंघट से ढक उठेगा। Her hands dyed red with henna, और उसका हाथ भी रंग उठेगा किसके द्वारा, मेहंदी के द्वारा। And red bangles rolled into her wrists, और लाल चूड़ियाँ उसकी कलाई के चारों तरफ क्या हो, हो जाएँगी, भर जाएँगी लाल कर, मतलब she will then become a bride, तब वो क्या बनेगी, एक दुल्हन। Like the old woman beside her, जैसे कि वह बूढ़ी औरत जो उसके बगल में बैठी है, who become one many years ago, जो बहुत साल पहले ही क्या बन चुकी थी, दुल्हन। She still has bangles on her wrist, आज भी अभी उसके हाथ में क्या है, चूड़ियाँ। But no light in her eyes, लेकिन उसकी आँखों में कोई प्रकाश नहीं है। एक वक्त शेर बहर खाना भी नहीं खाया, मतलब कि कहा एक वक्त का खाना भी नहीं खाया। शी सेज, उसने कहा, in a voice drained of joy, मतलब एक आवाज में जिसमें थोड़ा सा क्या है, ड्रेन्ड ऑफ जॉय, वह ऐसी आवाज में कहती है जिसकी, जिसका आनंद ही क्या हो चुका हो, समाप्त हो चुका हो। She has not enjoyed even one full meal in her entire life time, मतलब अपनी पूरे जीवन काल में उसने एक टाइम भी भर पेट भोजन नहीं किया। That is what she had has reaped. अरे वो क्या चीज़ था जिसको कि उसने क्या किया, काटा। हर हस्बैंड, उसका पति, एन ओल्ड मैन, एक बुजुर्ग आदमी, with a flowing beard says, बियर्ड लिखा है, ब्रेड नहीं लिखा है, मतलब लहराती हुई दाढ़ी से कहता है I know nothing except bangles, मैं कुछ नहीं जानता किसके, चूड़ियों के सिवा। All I have done is make a house for the family to live in. जो कुछ भी हमने किया है पूरे जीवन में, एक घर बनाया, किसको रहने के लिए, परिवार को रखने के लिए। क्लियर। अब देखिए यहाँ पर हम लोग चलते हैं फोर्टीन पैराग्राफ पर। हियरिंग हिम, उसे सुन करके, वन वॉन्डर्स, एक आश्चर्य वाला, if he has achieved what many have failed in their life time, क्या उसके साथ फेल हुआ पूरे जीवन काल में, he has a roof over his head. उसकी बात सुनकर कोई भी सोचता है कि क्या उसने वह शामिल कर लिया जो बहुत लोगों ने पूरे जीवन में हासिल नहीं किया, अर्थात उसके सिर पर क्या था, एक छत। To cry of not having money to do anything except carry on the business of making bangles, चूड़ियाँ बनाने के काम को जारी रखने के अलावा कुछ भी करने के लिए पैसा ना होने और खाने के लिए भी पर्याप्त न होने के दुख की कराहट हर घर में गूंजती है। अब देखिए, to cry of not having money to do anything except carry on the business of making bangles, not even enough to eat, rings in every home. The young men echo the lament of their elders. जो नवयुवक हैं वो अपने बड़ों के ऊपर क्या करते हैं, विलाप करते हैं। Little has moved with time, समय के साथ जो थोड़े बहुत क्या हुए, इधर उधर गए। इट सीम्स, ऐसा प्रतीत होता है, इन फिरोजाबाद, फिरोजाबाद में ईयर्स ऑफ माइंड, सालों तक, numbing toil have killed all initiatives and the ability of ability to dream. चेतना को शून्य कर देने वाले वर्षों के परिश्रम ने पहल करने और सपने देखने की क्षमता को क्या कर दिया हो, मार दिया हो। देखिए यहाँ तक है। Years mind numbing toils have killed all initiatives and the ability to dream. मतलब साल भर वो केवल क्या करते हैं, परिश्रम करते हैं, चूड़ियाँ बनाते हैं और चूड़ियों को ही देखते हैं, और इतना सारा परिश्रम जो उनके स्वप्न देखने की क्षमता है, जो सोचने की क्षमता है, उसको क्या कर देती है, समाप्त कर देती है। Why not organise yourself into cooperative.
मतलब आप स्वयं को एक सहकारी समिति क्यों नहीं बनाते हो? I ask a group of young man, मैंने एक नवयुवकों से, नवयुवकों के समूह से पूछा, who have fallen into the vicious circle of middlemen who trapped their fathers and forefathers. मैं युवकों को एक समूह से पूछती हूँ जो ऐसे मध्यस्थों के कुचक्र में पड़ गए हैं जिन्होंने उनके पिताओं और पूर्वजों को जाल में फंसाया था। Even if we got organised, हम संगठित हो भी जाएँ, लिखा इवन if यदि we got organise संगठित हो भी जाएँ, वी आर द वंस, हम सब क्या हो जाएँगे, एक <coughs> we will hold up by the police, तो पुलिस द्वारा हम कहाँ पर घसीट लेके जाएँगे, न्यायालय में। Beaten and dragged into jail for doing something illegal, कोई भी काम अनैतिक करने के लिए। जैसे वह कहते हैं there is no leader among them, no one, कि उनके बीच में कोई भी कौन नहीं है, नेता, हु कुड हेल्प देम, जो उनकी क्या कर सके, मदद कर सके। सी थिंग्स डिफरेंटली, हम चीज़ों को अलग तरीके से देखते हैं। Their fathers are as tired as they are, उनके पिता भी वैसे ही थक चुके हैं जैसे कि वह। They talk endlessly in a spiral that moves from poverty to apathy to greed and to injustice. देखिए वह वह अनवरत कुंडली नुमा मतलब चक्र के समान बोलते हैं जो गरीबी से उदासीनता, उदासीनता से लालच और लालच से अन्याय तक पहुँच जाती है। पावर्टी टू एपैथी, गरीबी से एपैथी मतलब उदासीनता, टू ग्रीड, उसके बाद गरीब, वहाँ से कहाँ लालच, और उसके बाद कहाँ अन्याय तक पहुँच जाती है। क्लियर? आगे देखिए, लिसनिंग टू देम, उन्हें सुनते हुए I see two distinct worlds, हमने अलग अलग संसार, हमें दो अलग अलग संसार दिखाई देते हैं। One of the family एक तो ऐसे परिवार का caught in the web of poverty, जो गरीबी के कुचक्र में फंस गए हैं, burdened by the stigma of caste in which they are born, गरीबी के जाल में फंसा है और अपनी जन्म की जाति के कलंक से क्या है, दबा हुआ है। In which they born. The other a vicious circle of the साहूकार, दूसरा साहूकार और बिचौलिया, पुलिस वाले, कानून को लागू करने वालों, नौकरशाहों और राजनेताओं के कुचक्र में। लिखा है ना, साहूकार, the middle man, the policeman, the keepers of law, the bureaucrats and the politicians. Together they have imposed the baggage of, uh, on the child that he cannot put down. दोनों ने मिलकर बच्चों के ऊपर ऐसा बोझ लाद दिया है that he cannot put down, जिसे कि वह क्या नहीं कर सकते, उतार नहीं सकते। बिफोर ही इज अवेयर, इसके पहले कि वह जागरूक हो, he accepts it as naturally as his father, कि वह उसे क्या कर लें, स्वीकार लें स्वाभाविक रूप से जैसे उनके पिता ने। To do anything else would mean to dare, मतलब कोई चीज़ करने का इसके सिवाय केवल एक मतलब था, वो क्या, साहस। And daring is not part of his growing up, उनके बढ़ते हुए उस उम्र में साहस करना ही क्या नहीं था, उसका भाग नहीं था। When I sense a flash of it in Mukesh, जब मैंने मुकेश में इसका एक प्रकाश देखा, I am cheered, मुझे खुशी हुई। I want to be a motor machine, मैं एक मोटर मशीन क्या करना चाहता हूँ, बनाना। ही रिपीट्स, वो उत्तर देता है। He will go to a garage and learn, वो एक गैरेज जाएगा और सीखेगा। But the garage is a long way from his home, लेकिन गैरेज के लिए एक लंबा रास्ता था, कहाँ से, उसके घर से। आई विल वॉक, मैं चलूँगा। ही इंसिस्ट्स, वह निर्देशित करता है। Do you also dream of flying a plane, क्या तुम्हारे पास और भी स्वप्न है क्या करने का, प्लेन उड़ाने का। ही इज सडनली साइलेंट, वो तत्काल क्या हो जाता है, शांत। नो, नहीं। ही सेज, वह कहता है, स्टेयरिंग एट द ग्राउंड, कहाँ पर? ज़मीन पर चलाना। इन हिज स्मॉल मर्मर, उसकी छोटी सी जो आवाज़ थी बड़बड़ाने की, there is an embarrassment that has not yet turn into regret. मतलब एक ऐसा वो था कि जो किसमें ना बदले, शर्मिंदगी कह सकते हैं, embarrassment that has not yet turn into regret, जिससे कि उसे क्या ना करना पड़े, पछतावा ना करना पड़े। He is content to dream of cars that he sees hurtling down the streets of his town. मतलब वह उन कारों के सपने देखने में संतुष्ट है जिन्हें अपने कस्बे की गलियों में तेजी से दौड़ते हुए उसने क्या किया है, देखा है। Few airplanes fly over Firozabad, मुश्किल से ही कभी वायुयान फिरोजाबाद के ऊपर से क्या होते हैं, उड़ते हैं। मतलब अब यहाँ पर केवल एक चीज़ दिखाया गया कि चाइल्ड वही चीज़ स्वप्न देखता है, वही चीज़ का ड्रीम देखता है जिससे वे ऑफन अक्सर क्या करते हैं, देखा करते हैं। तो इस स्टोरी को आप लोग मतलब क्या करिएगा, कम से कम दो तीन बार पढ़ लीजिएगा। इसके बाद देखिए आपको करना क्या है, आप लोग अपनी कॉपी खोल करके लेसन टू लिखेंगे, लेसन का नाम, राइटर का नाम, इसके बाद वर्ड मीनिंग नोट करके लिख लेंगे। जैसे गॉरबैक्स का रबिश लिखा हुआ है, क्लियर हो गया। इनकाउंटर हैपन टू मीट लिखा हुआ, गारबैक्स क्लम्स लिखा हुआ है। तो ये सारा वर्ड मीनिंग आप लोग क्या करेंगे, नोट कर लेंगे। क्लियर। जब वर्ड मीनिंग नोट कर लेंगे तो इसके बाद आप लोगों को मैंने बताया था पूरे चैप्टर का एक स्टोरी बेस्ड क्वेश्चंस लिखना है लगभग 150 वर्ड्स में, और उसके बाद फाइव क्वेश्चंस आंसर आपको शॉर्ट में पूरे करने हैं। ठीक है, तो चूँकि चैप्टर लंबे हैं, आप लोगों को पहले भी बताया गया है कि कम से कम दो तीन रीडिंग आप करेंगे, उसके बाद चैप्टर क्या होगा आपकी समझ में आएगा। क्योंकि हिंदी दी है साथ में, आप चाहे हिंदी वाले अगर किताब लिए होंगे तो स्टोरी पहले हिंदी में पढ़ लीजिएगा, फिर इंग्लिश रीडिंग करिएगा। Okay, thank you for this class.